हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मेघना अरोड़ा और आप सब देख रहे हैं Pakistan Stock Market Updates. तो आज मैं एक नए टॉपिक के साथ आई हूं और ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं एक book की समरी बताऊंगी जिसका नाम है the little book of common sense investing, जिनके ऑथर का नाम है मिस्टर John Bogle और इनको फादर ऑफ index fund भी कहा जाता है। तो इस किताब में हम ये सीखेंगे कि आप स्टॉक मार्केट में खुद को कैसे खुश रख सकते हैं। हम जब किसी भी रिलेशनशिप के बारे में सोचते हैं या सक्सेसफुल लोग के बारे में सुनते हैं कि इसने स्टॉक मार्केट से कितना कमाया, तो हम भी सोचते हैं कि हम क्यों नहीं सक्सेसफुल हैं। और वैसे ये सोचने जैसी बात भी है। जब ये बहुत परेशान रहते हैं, क्योंकि मोस्टली Pakistan Stock Market में बहुत सारे लोग परेशान रहते हैं अच्छी कंपनी सेलेक्ट करने के बाद भी, क्योंकि वो मार्केट का मोमेंटम और डायरेक्शन को फॉलो नहीं करते। रोज़ाना स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करके हम जितना अमीर होने का सोचते हैं उतना ही हम गरीब बनते हैं। अब दोस्तों, आपने एक लाइन तो बहुत बार सुनी होगी कि म्यूचुअल फंड बहुत सही है और आपको उसमें इन्वेस्ट करना चाहिए। टीवी पर भी ये कई बार आपने सुना होगा। मार्केट में बहुत सारे म्यूचुअल फंड अवेलेबल हैं और आप सबसे अच्छा म्यूचुअल फंड ढूंढने के लिए बहुत सारी रिसर्च भी करते हो। मिस्टर John Bogle, जो कि फादर ऑफ index fund माने जाते हैं और जिनकी ये किताब है, तो ये अपने book little book of common investing में index fund का बताते हैं। वो कहते हैं कि अगर आप ऐसे investor हैं जिसको मार्केट के बारे में कोई नॉलेज नहीं है और आप म्यूचुअल फंड के ज़रिए मार्केट में पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो आपको किसी भी रिसर्च करने की ज़रूरत नहीं है। आपको बस अपना पैसा index fund में लगा देना है। इस book में ऑथर ये भी बताते हैं कि उन्होंने दुनिया के सबसे पहले इंडेक्स म्यूचुअल फंड वैनगार्ड 500 से शुरुआत की थी, जो कि यूएस की स्टॉक मार्केट S&P 500 को ट्रैक करता है। तो आइए समझते हैं कि उन्होंने अपनी book में क्या बताया, बताया है। तो लेसन नंबर वन है active versus index mutual fund. तो आम लोग जिन्हें फाइनेंशियल मार्केट की कोई नॉलेज नहीं होती, लेकिन जो स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, वो अपना पैसा म्यूचुअल फंड के मैनेजर को देते हैं। अब म्यूचुअल फंड के मैनेजर दो तरीकों से मार्केट में पैसा लगा सकते हैं। तो सबसे पहला तरीका ये है कि मार्केट में जो हज़ार कंपनी मौजूद हैं उस पर रिसर्च करें और ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट करें जिसमें आपकी रिसर्च के हिसाब से ज़्यादा ग्रोथ मिलेगा। ऐसे म्यूचुअल फंड को कहते हैं एक्टिव म्यूचुअल फंड्स। ज़्यादातर मिड कैप, स्मॉल कैप और लार्ज कैप कैटेगरी में आते हैं। वहीं अगर वो बिना किसी रिसर्च के आपका पैसा स्टॉक की सौ या टॉप 500 कंपनी में लगा देता है तो उसे index fund कहते हैं। अब कैसी हंड्रेड इंडेक्स और के एम आई थर्टी index fund इस कैटेगरी में आते हैं।
अब 1937 से 1947 तक यूएस मार्केट में एक्टिव म्यूचुअल फंड ने इंडेक्स म्यूचुअल फंड से 3% कम रिटर्न दिया था। इस किताब में ऑथर ये भी कहते हैं कि लॉन्ग टर्म में कोई भी म्यूचुअल फंड index fund को रिटर्न में बीट नहीं कर सकता। और लेसन नंबर टू में ऑथर ये कहते हैं कि high charges of active mutual fund, मतलब मार्केट से ज़्यादा रिटर्न पाने के लिए एक्टिव म्यूचुअल फंड के मैनेजर अपनी पूरी रिसर्च करते हैं किसी कंपनी में पैसा लगाने से पहले, इसीलिए उनके चार्जेस भी ज़्यादा होते हैं। एक्टिव फंड की एक्सपेंस रेशो एक से दो परसेंट तक के बीच में होता है। वहीं इंडेक्स म्यूचुअल फंड के फंड मैनेजर अपनी कोई भी रिसर्च नहीं करते, वो बस आपका पैसा मैनेज करते हैं और टॉप फाइव या फिफ्टी या फाइव हंड्रेड कंपनीज में पैसा लगाते हैं, इसलिए उनका एक्सपेंस रेशो ज़ीरो परसेंट से ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास होता है। एक्सपेंस रेशो लॉन्ग टर्म में आपके रिटर्न्स को कम कर देता है। और इसको समझाने के लिए ऑथर ने इस किताब में एक एग्जाम्पल भी दिया है कि मान लीजिए लॉन्ग टर्म में index fund और एक्टिव, एक्टिव म्यूचुअल फंड दोनों ने आपको टेन टेन परसेंट का रिटर्न दिया है, लेकिन अगर आप उनके चार्जेस घटाएंगे तो index fund आपके चार्जेस कट करके मीन ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट वो चार्जेस कट करेंगे और आपको टोटल रिटर्न मिलेगा नाइन पॉइंट फाइव परसेंटेज। और दूसरी तरफ से एक्टिव म्यूचुअल फंड जो कि टेन परसेंट का रिटर्न दे रहे हैं और अगर आप उनकी चार्जेस वन पॉइंट फाइव परसेंट कट करेंगे तो आपको टोटल रिटर्न मिलेगा एट पॉइंट फाइव परसेंट, यानी कि एक्टिव म्यूचुअल फंड आपको एक परसेंट कम रिटर्न दे रहा है। तो अगर आप वन मिलियन की इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ये वन परसेंट आपके दस हज़ार के बराबर हो जाएगा। और लेसन नंबर थ्री में ऑथर ये बताते हैं कि वो इमोशन और इकोनॉमिक्स के बारे में बताते हैं कि हम कई बार सुनते हैं कि कोई स्टॉक एक महीने में पचास या सौ परसेंट या फिर दो सौ परसेंट बढ़ गया तो उसके बढ़ने की लालच में उसे और खरीद भी लेते हैं, लेकिन फिर वो गिरने लगता है। शॉर्ट टर्म में अगर किसी स्टॉक का प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है तो उसके बढ़ने के पीछे कंपनी की परफॉर्मेंस का नहीं बल्कि लोगों के इमोशंस और ग्रीड होते हैं। जब मार्केट बुलिश होता है तो कंपनी के रिटर्न उनके अर्निंग से भी ज़्यादा होते हैं। उस वक्त मार्केट का पी मल्टीपल बहुत हाई होता है, मार्केट में उस वक्त ग्रीड ज़्यादा होता है। वहीं जब मार्केट बियरिश होती है तो कई कंपनी के रिटर्न्स उनके अर्निंग से भी कम होते हैं। उस वक्त मार्केट का जो पी मल्टीपल होता है वो लो होता है और उस वक्त मार्केट में फियर भी होता है। शॉर्ट टर्म के जो रिटर्न होते हैं वो इमोशनल रिटर्न होते हैं, वहीं लॉन्ग टर्म के जो रिटर्न होते हैं वो बियर और बुलिश मार्केट का एवरेज होते हैं और वो कंपनी के अर्निंग्स के हिसाब से भी होते हैं, यानी कि इकोनॉमिक के हिसाब से। इसीलिए अगर आपको स्टॉक मार्केट से पैसा कमाना है तो आपको एक डिसिप्लिन investor बनना होगा। आपका नज़रिया लॉन्ग टर्म का होना चाहिए। मार्केट के रोज़ अप एंड डाउन से घबराने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो लॉन्ग टर्म के लिए index fund में इन्वेस्ट करना है जहां पे आपका लॉन्ग टाइम के लिए पैसा ग्रो भी हो।
तो ये सारी मैंने आपको बात बताई है John Bogle की book Little Book of Common Investing, Common Sense of Investing से। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी वीडियो और देखने के लिए बेल आइकन को क्लिक ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ and thank you for watching this video.